हेलो फ्रेंड्स, बेलकम बैक तो माई चैनल, आज का ब्लॉग मैथन डैम पर है, जो कि जार्खन डिस्टेट के धनबाद डिस्टिक में आता है, धनबाद सीटी से लगवग 50 किलोमेटर का दूर है, जो कि आप परसनल वेहिकल से 1.5 हर में पहुंच सकते हैं, और आसन सोल से जो कि ब्रेश बंगाल में आता है, वहां से लगवग 25 किमिटर का दूर है, जो कि आप 30 मिंट्स में पहुंच सकते हैं, हम लोग पहुंच चुके हैं मैथन डैम पर, यह डैम बराकर नदी पर बना हुआ है, और यह मेंली फ्लर्ट कंट्रोल और इलेक्रिसिटी पावर जनर क्या गया है, और इस पावर स्टेशन से 20,000 के के तीन यूनिट से, टोटल 60,000 के का इलेक्रिसिटी जनरेशन होता है, और साउथ इस्ट एसिया में एक लेटेस्ट टिकनिक का एक्जाम्पल माना जाता है, यहां आप अपने फैमिलिस के साथ पिकनिक के लिए आ सकते हैं, और यहां पर बच्चों के लिए छूले वगड़ा के भी बिवस्था क्या हुआ है, इस डैम पर बोटिंग की भी सुविथा है, और इसका प्राइस लिस्ट यहां पर लगा हुआ है, बोड मैथन बोटिंग सेंटर 1-4 परशन 23 मिनट्स के लिए 200 रुपीज और यह टेकिंग बाथ हिंदब, बोड खार्ट इस प्रोबेटेड, वह वहाँ पर बांध है, और उस रास्ते से साइडाना है, और यहां पर बोट लगे हुए है, यह घनी बादियों के बीच, यहां पर बोटिंग कराया जाता है, चलते हैं बोट पर इनके लिए, लोग हजारों की संख्या में डेली घूमने आते हैं, यहां पर खाने पीने की अच्छी सुविधा है, ट्रांस्पोर्टेशन के मामले में धनबाद, आसन सोल्थ था, ब्राकर से हर समय बस की सुविधा उपलब्द है, मैथन एक जगा का नायम है, जो कि झारखन और वेस्ट वेंगाल बॉर्डर पर आता है, मौस्ट अब दे टॉंसी पार्ट और रिजरवायर ज़ारखन में है, और इसका जो हाइडल है वो वेस्ट वेंगाल में आता है, यह जील 65 स्क्वायर किलूमेटर में फैला हुआ है और इसी जील पर बोटिंग किया जाता है, इस डैम का उद्गहाटन 1957 में भारत के पहले प्रधान मंत्री पंडित जवाहाल नाल नहरू जी ने किया था, यह जो नदी है बराकर नदी है और साम के समय में यहां बोटिंग करने का मजा ही कुछ होड़ है, यह अब संसेट सोने वाली है लगवट साढ़े पांच बच चुके हैं और यह मस्त वाली जो हवाए ना बह रही है और यहां पर बच्चे लग मस्ती करें यह लगवग लगवग सुर्य भगवान बच चुके है अगर आप छाडखन के धनबाद बोकारो और बंगाल के आसन सोल जैसे जगह में हैं तो एक दिन के लिए फूल प्रैमिली के साथ इंज्जॉय करना चाहते हैं तो यह जगह आपके लिए बेस्ट है आप सभी को इस वीडियो देखने के लिए धन्यवाद